दोस्तों मतलब लो TDS का पानी पीने के इतने सारे हेल्थ रिस्क हैं, इतने सारे side effects हैं जो WHO ने अपनी रिपोर्ट में क्लियरली मेंशन किए हुए हैं, और आप हैं कि सिर्फ इस पानी के टेस्ट के चक्कर में भेड़ चाल में लगे हुए हैं एक ऐसा पानी पीने में जो आपको इतना नुकसान पहुंचा रहा है जिसका आपको अंदाज़ा भी नहीं है। दोस्तों अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आप और आपका परिवार हर रोज़ मिलकर एक धीमा जहर पी रहे हैं, यानी कि आप, आपके पेरेंट्स, आपकी वाइफ, आपके घर में छः महीने का बच्चा, आपके घर में अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी है वो, आप सब लोग मिलके एक धीमा जहर पी रहे हैं, वो भी दिन में दस से पंद्रह ग्लास। आप सही समझे, मैं बात कर रहा हूँ आपके घर में लगे RO के पानी की, जो पीने में तो बहुत मीठा लगता है और आपको लगता है, यानी कि आपको वहम है कि वो पानी आपके लिए बिल्कुल सेफ़ है, बिल्कुल सही पानी है और आप एक बहुत अच्छा पानी पी रहे हैं। दोस्तों ये वीडियो आपके और आपके परिवार के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगी, क्योंकि इस वीडियो में बात करने जा रहा हूँ हमारी ज़िंदगी की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यानी कि पीने के पानी के बारे में। दोस्तों पानी कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप खाली वीकेंड पे पीते हैं या फिर दिन में एक बार पीते हैं, वो भी टेस्ट के लिए। पानी एक एवरेज इंसान को दिन में दस से पंद्रह ग्लास पीना चाहिए स्वस्थ रहने के लिए। तो अगर वही पानी आप गलत पीते हैं तो वो पानी आपके और आपके परिवार के स्वास्थ्य पे, हेल्थ पे कितना गलत असर डाल सकता है, आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। क्यों आजकल शहरों में लेडीज़ को प्रेगनेंसी प्रॉब्लम होने लगी है, प्री टर्म डिलीवरी होने लगी है? क्यों आप दिन भर थके हुए रहते हैं, जब आप सुबह उठते हैं तो आपकी एनर्जी बिल्कुल लो होती है? शहरों में Gastritis की प्रॉब्लम, यानी कि गैस बनने की प्रॉब्लम, जिसको हम ब्लोटिंग बोलते हैं, वो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। लोगों के अंदर कैल्शियम की कमी बहुत ज़्यादा आ गई है। Kidney problem, heart problem, acidity, ये सारी प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा कॉमन क्यों हो गई है, क्या आपने कभी सोचा है? तो हो सकता है कि ये सभी प्रॉब्लम जो हैं, इन सभी प्रॉब्लम की जड़ सिर्फ एक चीज़ है, वो है आपके पीने का पानी, जिसको आप आजकल सिर्फ एक लिक्विड समझ के पीने लगे हैं। दोस्तों हो सकता है कि इस वीडियो को पूरा देखने का, पूरी बात समझने का आपके पास ज़्यादा टाइम ना हो, क्योंकि ये वीडियो एक थोड़ी सी लेंथी वीडियो हो सकती है और अक्सर हम लेंथी वीडियोस को बहुत ज़्यादा स्किप कर करके देखते हैं। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज़ इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। हो सकता है कि आप ये कहें कि आपके पास जो RO लगा हुआ है वो एक बहुत अच्छी कंपनी का, बहुत महंगे वाला RO लगा हुआ है, हम एक बहुत अच्छा पानी पी रहे हैं, तो इस वीडियो को क्यों देखें। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, क्योंकि बात यहाँ पर सिर्फ आपकी नहीं है, आपके परिवार की, आपके बच्चों की, आप, अगर आपके घर में कोई प्रेग्नेंट लेडी है या कोई हार्ट पेशेंट है, उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप ये वीडियो पूरी ज़रूर देखिएगा। फिर भी अगर आपके पास समय नहीं है तो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हर एक सेक्शन का अलग-अलग टाइम डाला हुआ है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि एटलीस्ट उस सेक्शन को, जिस सेक्शन पर आप स्किप कर रहे हैं, उस सेक्शन को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सच्चाई आपके पीने के पानी की, यानी कि आपके RO के पानी की, और इस पानी की जिसको आप बोलते हैं मिनरल वाटर। ये जो पानी की बॉटल है ये एक्चुअली इंडिया में बिकने वाली सबसे महंगी पानी की बॉटल में से एक है, जिसका पानी सिक्सटी फाइव रुपीज़, पैंसठ रुपये पर लीटर के हिसाब से मिलता है। तो ये बॉटल अक्सर आपने देखी हो कि जो बड़े-बड़े रेस्टोरेंट्स होते हैं, बड़े होटल्स होते हैं, खासतौर पे जो फाइव स्टार होटल्स होते हैं वो इस वाटर बॉटल को सर्व करते हैं। वहीं पर ही दूसरी तरफ मेरे पास है एक ऐसी पानी की बॉटल जो कि बीस रुपये पर लीटर के हिसाब से आपको कहीं पर भी मिल सकती है, चाहे आप रेलवे स्टेशन पे हों, चाहे आप बस स्टैंड पे हों, ये पानी की बॉटल सब जगह अवेलेबल है सिर्फ बीस रुपये पर लीटर के हिसाब से। और आप बिल्कुल चौंक जाएंगे जब मैं इन दोनों ही पानी की सच्चाई आपको बताऊंगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए आइए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है रंजन, आप देख रहे हैं your Everyday Guide. तो अपने घर पे RO लगवाना सिर्फ एक स्टेटस सिंबल बन गया है। लोगों को मीठा पानी पीने की इतनी आदत पड़ गई है कि आपने खुद नोटिस किया होगा कि जब भी आप किसी के घर जाते हैं, वहाँ पर जो आपको पानी सर्व हुआ है पीने के लिए, अगर वो पानी पीने में मीठा है, यानी कि पानी का स्वाद जो है वो थोड़ा अच्छा है, तो आप हो सकता है कि पूरा एक गिलास पानी वहाँ पे पी लेते होंगे। वहीं पर ही अगर हम बात करें एक ऐसे घर की जहाँ पर पानी जो है वो RO का नहीं है, एक नॉर्मल वाटर है, नॉर्मल फ़िल्टर का पानी है, तो हो सकता है कि आप एक दो सिप पी के या आधा गिलास पानी पी के छोड़ देते होंगे, क्योंकि उस पानी का स्वाद आपको ज़्यादा समझ में नहीं आता। तो अगर आपको भी आदत पड़ गई है मीठा पानी पीने की, तो ये वीडियो आपके लिए एक वार्निंग वीडियो है। मीठा पानी यानी कि एक ऐसा पानी जिसका जो TDS लेवल है वो सौ या सौ से कम होता है। TDS का मतलब होता है टोटल डिजॉल्व सॉलिड्स। ये वो नेचुरल मिनरल्स होते हैं जो पानी के अंदर पहले से ही मौजूद होते हैं। मिनरल्स जैसे कि sodium, calcium, magnesium, sulphate, bicarbonates, ये सारे जो मिनरल्स होते हैं ये पानी के अंदर पहले से ही अवेलेबल होते हैं। तो जिस पानी का TDS कम होता है उसके अंदर ये मिनरल्स बहुत कम लेवल पे होते हैं। तो यानी कि अगर आपके पानी का TDS 100 या 100 से कम है तो साइंस की भाषा में उस पानी को डीमिनरलाइज वाटर या फिर लो मिनरल वाटर कहा जाता है। और वहीं पर ही अगर आपके पानी का TDS 50 या 50 से कम हो जाता है तो उस पानी को डिस्टिल्ड वाटर की कैटेगरी में रखा जाता है। यानी कि जितना TDS कम होता है आपके पानी का, उतने ही ये मिनरल्स उस पानी में कम होते हैं। तो जो पानी आप पी रहे हैं अगर उसका TDS 100 से कम है तो सिंपल शब्दों में हम उसको डीमिनरलाइज वाटर कहेंगे। और WHO के अकॉर्डिंग जो मिनिमम लेवल होता है TDS का पानी के अंदर, वो कम से कम 100 का होना चाहिए, यानी कि 100 TDS से कम आपका पानी नहीं होना चाहिए। वैसे तो WHO की रिकमेंडेशन होती है कि जो आइडियल पानी होता है, यानी कि एक ऑप्टिमम जो पीने का पानी होता है, उसका TDS 200 से 400 के बीच होना चाहिए। आगे के जो फैक्ट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ, ये फैक्ट्स एक्चुअली WHO की एक रिपोर्ट से लिए गए हैं। WHO ने अपनी एक रिपोर्ट पब्लिश की हुई है पब्लिकली अपनी वेबसाइट पे। उस रिपोर्ट को जाके आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। मैंने उस रिपोर्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो मैं चाहूँगा कि आप उस लिंक पर जाके WHO की वो रिपोर्ट कंप्लीट डिटेल्स में पढ़ें।
तो WHO की जो ये रिपोर्ट है जिसका टाइटल है health risk from drinking demineralised water, इस रिपोर्ट में WHO ने बहुत डिटेल में ये बात बताई है और आप ये बात जानकर बिल्कुल चौंक जाएंगे कि डीमिनरलाइज्ड वाटर पीने से, यानी कि जिसका पा-, जिस पानी का TDS जो है वो काफ़ी लो है, उस पानी को पीने से आपकी हेल्थ पे कितने सीरियस side effects हो सकते हैं। और WHO ने जो पिछले कई सालों में, अ, स्टडी की है, जो एक्सपेरिमेंट्स किए हैं रैट्स पे, ह्यूमन वॉलंटियर्स पे, उन सभी एक्सपेरिमेंट्स के मुताबिक लो TDS पानी पीने से बहुत सीरियस side effects होते हैं। और ये जो side effects होते हैं, इन side effects की बात कोई भी RO कंपनी नहीं करती। किसी भी RO कंपनी की वेबसाइट पे ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है, क्योंकि जो RO कंपनीज हैं ये कभी नहीं चाहेंगी कि नॉर्मल कस्टमर को, नॉर्मल कंज्यूमर को ये बात कभी पता चले, क्योंकि RO का जो बिज़नेस है वो एक सीरियसली कई करोड़ों का, कई मिलियन डॉलर का बिजनेस बन चुका है। अगर हम WHO के रिकमेंडेशन की बात करें तो WHO ये रिकमेंड करता है कि जो पानी आपके घर में आ रहा है, यानी कि नॉर्मल टैप वाटर जो आपके घर में आ रहा है, अगर उसका TDS 300 या 300 से कम है तो वो एक एक्सेलेंट क्वालिटी का पानी माना जाता है और उस पानी के लिए आपको किसी भी RO, किसी भी फिल्टर की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप उस पानी को डायरेक्टली अपने टैप से अपने ग्लास में भर के उस पानी को पी सकते हैं। इवन अगर आपके घर में कोई कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ वाला पेशेंट भी है, यानी कोई हार्ट पेशेंट भी है, तो वो भी उस पानी को डायरेक्टली टैप से पी सकता है। आपको या आपके परिवार को कोई भी इशू उस पानी से नहीं आएगा। वहीं अगर हम बात करें BIS की, यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स, तो BIS के अकॉर्डिंग जो पानी आपके घर आ रहा है, अगर उसका TDS 500 या 500 से कम है तो वो पानी एक सेफ पानी है, एक एक्सेप्टेबल पानी है जो आप डायरेक्टली टैप से पी सकते हैं। फिर भी अगर हम सिर्फ और सिर्फ WHO के रिकमेंडेशन को लेकर चलें तो जो WHO ने कंप्लीट TDS के हिसाब से पानी रिकमेंड किया है वो आप इस चार्ट में देख सकते हैं। तो इस चार्ट के हिसाब से अगर आपके पानी का TDS 300 से कम है तो वो एक एक्सीलेंट क्वालिटी का पानी है। अगर TDS 300 से 600 के बीच है तो वो एक गुड क्वालिटी का पानी माना जाता है। कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ के पेशेंट इस पानी को पी सकते हैं, उनको इशू नहीं आएगा। तो वहीं अगर हम बात करें TDS की जो 600 से 900 के बीच का है तो वो एक फेयर क्वालिटी का पानी WHO ने बोला है, यानी कि वो पानी भी पी सकते हैं, लेकिन अगर आपको उस पानी पीने की आदत नहीं है तो आपको एक फ़िल्टर की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है। वहीं पर अगर हम बात करें TDS की 900 से 1200, तो ये पानी एक पुअर क्वालिटी का पानी है, इस पानी को आपको नहीं पीना चाहिए। वहीं अगर TDS आता है 1200 या 1200 के ऊपर तो वो एक अनएक्सेप्टेबल पानी है, वो पानी बिल्कुल भी पीने लायक पानी नहीं होगा। तो WHO की स्टडी, WHO की रिसर्च के अकॉर्डिंग जो मिनिमम पानी का TDS होना चाहिए, यानी कि जो आप पानी पी रहे हैं उसका मिनिमम TDS 100 mg पर लीटर होना चाहिए। 100 mg से जो नीचे का पानी होता है उसके अंदर एसेंशियल मिनरल्स नहीं होते, तो आपको 100 mg, TDS का जो पानी है उससे नीचे का पानी बिल्कुल भी पीना नहीं चाहिए। वैसे WHO जो रिकमेंड करता है कि जो ऑप्टिमम TDS level एक पानी का होना चाहिए वो होना चाहिए 200 से 400 के बीच। और वहीं अगर हम बिस्लरी की वेबसाइट पर जाकर देखें तो बिस्लरी कुछ और ही कहानी बता रही है। बिस्लरी कहती है कि जो पानी का TDS है वो 50 से 150 के बीच का जो TDS है वही एक एक्सीलेंट वाटर माना जाता है, ऐसा कहना है बिस्लरी का। बट WHO कहता है कि 300 से नीचे जो भी आपका पानी है वो एक एक्सीलेंट क्वालिटी का पानी होता है। और वहीं अगर हम बात करें कैंट की वेबसाइट पर, तो कैंट की वेबसाइट पर भी यही सेम कहानी लिखी हुई है कि 50 से 150 के बीच का जो TDS लेवल होता है वो एक एक्सीलेंट क्वालिटी का पानी होता है। लेकिन WHO जैसा कहता है कि 300 के नीचे का TDS का पानी हमेशा एक एक्सीलेंट क्वालिटी का पानी होगा। तो आप खुद ही देख सकते हैं कि ये जो RO कंपनीज़ हैं, ये जो मिनरल वाटर की कंपनीज़ हैं, इन्होंने जो अपनी वेबसाइट पर चार्ट बना के रखा हुआ है, ये चार्ट एक अलग ही कहानी कह रहा है। लेकिन जो WHO के रिकमेंडेशन है, जो उन्होंने बहुत सालों के रिसर्च के बाद जो एक, एक चार्ट बनाया है TDS लेवल का, वो चार्ट साफ-साफ कहता है कि 300 या 300 से नीचे का पानी एक बिल्कुल साफ़ और स्वच्छ पानी होता है, आप उसको पी सकते हैं। BIS के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग जो 500 TDS का पानी है वो एक सेफ़ पानी होता है। नेक्स्ट आइए बात करते हैं उन हेल्थ रिस्क और side effects की जो WHO ने अपनी report health risk from drinking demineralised water में मेंशन किया हुआ है। ये जो हाईलाइटेड पॉइंट्स मैं आपको आगे इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ, वो हाईलाइटेड पॉइंट्स एक्चुअली में WHO की उसी रिपोर्ट से लिए गए हैं। इस रिपोर्ट का जैसे मैंने बताया था कि लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप इस रिपोर्ट की पूरी डिटेल इस लिंक पर जाकर देख सकते हैं या फिर मेरी वीडियो को पॉज करके जो हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं इनको डायरेक्टली पढ़ सकते हैं। तो WHO ने अपनी रिपोर्ट में जो हेल्थ रिस्क मेंशन किए हैं उसमें सबसे पहला हेल्थ रिस्क आता है इंक्रीज इन यूरिन आउटपुट यानी कि Diuresis. अब ये हेल्थ रिस्क क्यों है? क्योंकि इंक्रीज इन यूरिन आउटपुट यानी कि आपकी बॉडी जो ये डीमिनरलाइज वाटर है इसको जल्दी से जल्दी बाहर निकालने की कोशिश करती है in the form of urine. और यूरिन जब भी बॉडी से बाहर निकलता है वो कभी भी सॉफ्ट वाटर यानी कि सादे पानी की फॉर्म में बाहर नहीं निकलता, वो हमेशा एक सॉल्टी वाटर की फॉर्म में बाहर निकलता है। तो होता क्या है कि जब इंटेस्टाइन में ये पानी पहुंचता है तो इंटेस्टाइन सबसे पहले आपकी बॉडी के अंदर से इलेक्ट्रोलाइट्स खींच के यानी कि सॉल्ट्स को खींच के, जो कि सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम की फॉर्म में आपके ब्लड में आपकी बॉडी के अंदर होते हैं, तो पहले उनको खींच के इस पानी के अंदर डिसॉल्व करती है, उसके बाद इस पानी को बॉडी के बाहर निकालने की कोशिश करती है in the form of urine. तो होता क्या है कि इससे आपकी बॉडी के अंदर एक नेगेटिव सॉल्ट का बैलेंस, एक नेगेटिव इलेक्ट्रोलाइट्स का बैलेंस बन जाता है, जिसकी वजह से आप बार-बार थकने लगते हैं, आपको थकान ज़्यादा होने लगती है, आपकी बॉडी में क्रैम्प्स पड़ने लगते हैं जिसको मसल क्रैम्प्स बोला जाता है। तो ये एक बहुत बड़ा साइड इफेक्ट है, एक बहुत बड़ा हेल्थ इशू है आपके लिए, जिसको Diuresis बोलते हैं। अगला हेल्थ रिस्क आता है lower volume of red blood cells. ये देखा गया है कि जो लोग डीमिनरलाइज वाटर पीते हैं उनके अंदर रेड ब्लड सेल्स की मात्रा 19% कम होती है एज़ कंपेयर टू वो लोग जो नॉर्मल टैप वाटर पीते हैं। नेक्स्ट साइड इफेक्ट आता है High blood pressure, तो ये परेशानी भी आपको लो मिनरल वाटर से हो सकती है। नेक्स्ट आता है compromise of functioning of vital organs. Vital organs यानी कि brain, heart, lung, liver, kidneys. तो WHO ने क्लियरली अपनी रिपोर्ट में मेंशन किया हुआ है कि वाइटल ऑर्गन्स की फंक्शनिंग में डीमिनरलाइज वाटर बहुत ज़्यादा परेशानी करता है। नेक्स्ट आता है Tiredness, Weakness, हेडेक्स। ये मैंने आपको बताया था कि जैसे ही आपकी बॉडी के अंदर नेगेटिव बैलेंस बनता है इलेक्ट्रोलाइट्स का, तो आपको थकान, बहुत ज़्यादा वीकनेस, सिर दर्द, ये सब चीज़ परेशानियाँ होने लगती है, प्लस मसल क्रैम्प्स, ये परेशानी आपको काफ़ी ज़्यादा आने लगती है।
फिर आता है impaired heart rate, increased death rate of people suffering from cardiovascular disease यानी कि CVD। तो अगर आपके घर में कोई हार्ट पेशेंट है यानी कि CVD की परेशानी से वो जूझ रहे हैं तो उनके लिए डीमिनरलाइज वाटर बहुत ही खतरनाक है। नेक्स्ट आता है higher risk of fractures in children. जैसे मैंने बताया था कि जो पानी होता है नेचुरली उसके अंदर एक सॉल्ट होता है जिसको कैल्शियम और मैग्नीशियम बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं आपके ग्रोथ के लिए, आपकी बोन्स की स्ट्रेंथ के लिए। तो higher risk of fracture in children काफ़ी ज़्यादा देखा गया है अगर आप डीमिनरलाइज वाटर बच्चों को पिलाते हैं। नेक्स्ट आता है neurological disorders, pre term birth of child, low weight and anaemia in newborn, some type of cancers, pregnancy disorders, increase in thyroid, hypertension, gastric gastritis, यानी कि ये जो पानी है जब ये आपके स्टमक में और इंटेस्टाइन में जाता है तो ये गैस्ट्रिक या गैस्ट्राइटिस नाम की परेशानी बहुत ज़्यादा क्रिएट कर देता है। तो आप अक्सर देखते होंगे कि जो आपका पेट है वो फूला रहता है, जिसको पेट फूलना या ब्लोटिंग कहते हैं, तो ये परेशानी लो मिनरलाइज वाटर बहुत ज़्यादा क्रिएट कर देता है आपकी बॉडी के अंदर। दोस्तों मतलब लो TDS का पानी पीने के इतने सारे हेल्थ रिस्क हैं, इतने सारे side effects हैं जो WHO ने अपनी रिपोर्ट में क्लियरली मेंशन किए हुए हैं, और आप हैं कि सिर्फ इस पानी के टेस्ट के चक्कर में भेड़ चाल में लगे हुए हैं एक ऐसा पानी पीने में जो आपको इतना नुकसान पहुंचा रहा है जिसका आपको अंदाज़ा भी नहीं है। और दोस्तों WHO ने अपनी रिपोर्ट में ये भी मेंशन किया है कि ज़रूरी नहीं है कि ये सारे हेल्थ रिस्क, ये सारे साइड इफ़ेक्ट आपको अचानक से ही आने शुरू हो जाएं। यानी कि अगर आपने RO मान लीजिए छः महीने पहले या दो साल पहले भी लगाया है तो ज़रूरी नहीं है कि ये सारे side effects, ये सारे हेल्थ रिस्क आपको आने शुरू हो जाएं या आपको देखने को मिलें। हो सकता है कि ये सारे साइड इफ़ेक्ट, सारे हेल्थ रिस्क आपकी बॉडी के अंदर लगातार बन रहे हों, लगातार इकट्ठे हो रहे हों, और एक दिन अचानक यानी कि तीन साल बाद, पाँच साल बाद, आठ साल बाद ये सारे हेल्थ रिस्क आपको अचानक, ये सारे सिम्टम्स आपको अचानक जनरेट होना स्टार्ट हो जाएँ। और दोस्तों इस रिपोर्ट में WHO ने ये भी मेंशन किया है कि ये जो डीमिनरलाइज वाटर होता है यानी कि जो लो TDS का पानी होता है, ये हाईली एग्रेसिव पानी होता है, ये हर चीज़ को अपने अंदर डिज़ोल्व करने की कोशिश करता है। तो अगर इस पानी को आप किसी भी कंटेनर में डाल देते हैं तो ये उस कंटेनर को भी अपने अंदर डिज़ोल्व करने की कोशिश करता है। मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि 99.9% लोग सिर्फ और सिर्फ प्लास्टिक बॉटल्स का यूज़ करते हैं पानी को अपने घर में स्टोर करने के लिए। तो यानी कि इस पानी को अगर आपने प्लास्टिक की बॉटल में डाला है तो ये उस प्लास्टिक को भी अपने अंदर डिज़ोल्व करने की कोशिश करता है, और जब आप उस पानी को पीते हैं तो एक्चुअली में प्लास्टिक के कुछ आयंस भी आपकी बॉडी के अंदर जाते हैं। और ये हम सब जानते हैं, हम सब लोगों ने ये चीज़ पढ़ी हुई है कि प्लास्टिक एक मेन कारण है कैंसर होने का। तो ये एक बहुत डरा देने वाली बात है। और मैं ये बात भी गारंटी से कह सकता हूँ कि जो पानी आप अपने बच्चों को पिला रहे हैं, अगर वो बच्चा आपका बहुत छोटा है यानी कि छः महीने का है या एक साल का है या दो साल का भी है, तो पानी जनरली बच्चे प्लास्टिक के सिपर्स से पीते हैं। तो अगर आप ये लो TDS का पानी उनको प्लास्टिक के सिपर्स में डाल के पिला रहे हैं तो आप खुद सोचिए कि वो बच्चा क्या पी रहा है। वो बच्चा बचपन से ही छः महीने की उम्र से ही सिर्फ प्लास्टिक ही पी रहा है, तो ये पानी आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा परेशान करने वाला है। आप खुद सोचिए कि आप अपने बच्चे को क्या पिला रहे हैं। तो दोस्तों, मैं एक बहुत ही चौंका देने वाला डेमो करके आपको दिखाने वाला हूँ। मैं आपको दिखाऊंगा कि ये जो मिनरल वाटर आप पीते हैं, इस मिनरल वाटर का एक्चुअली में TDS और PH लेवल कितना होता है। तो मेरे पास यहाँ पे रखी हुई हैं लगभग सभी जो बड़े ब्रांड्स हैं उनकी मिनरल वाटर बॉटल। तो मैं एक एक करके सभी का पानी ग्लास में डाल के मैं चेक करूँगा कि इनका TDS लेवल कितना आ रहा है। तो अगर हम सबसे पहले चेक करें एक्वाफिना के पानी के TDS को, तो मैंने अपने TDS मीटर में यहाँ पर इसको कर दिया है ज़ीरो, और अगर मैं इसको डाल देता हूँ एक्वाफिना वाले पानी में, तो एक्चुअली में ये मेरे लिए भी बहुत सरप्राइजिंग है कि मेरा TDS मीटर इस पानी की रीडिंग को कुछ भी नहीं बता रहा है, यानी कि मेरा TDS मीटर अभी भी ज़ीरो पर है। तो TDS मीटर Aquafina के पानी में बिल्कुल ज़ीरो रीडिंग दिखा रहा है। ये बहुत ही सरप्राइजिंग है मेरे लिए भी। तो अगर मैं इसको यहाँ से हटा के इस TDS मीटर को डाल देता हूँ बिस्लरी के पानी में, तो बिस्लरी के पानी का TDS आप देख सकते हैं ये 109 रीडिंग दिखा रहा है। तो बिस्लरी के पानी का TDS जो है वो 109 है और एक्वाफिना का बिल्कुल ज़ीरो था। तो मुझे एक बार को लगा शायद मेरा मीटर ख़राब हो चुका है, अगर मैं इसको दोबारा से एक्वाफिना वाले पानी में डाल दूँ तो ये अभी भी ज़ीरो ही दिखा रहा है। तो अब हम चलते हैं किनले की तरफ। अगर मैं किनले वाले पानी में इस TDS मीटर को डाल देता हूँ तो किनले का जो TDS मीटर मेरे को दिखा रहा है रीडिंग, वो दिखा रहा है 139। तो किनले का TDS होता है 139 का। तो किनले के बाद अगर हम चेक करें कैच वाले पानी को, तो अगर मैं कैच की बॉटल वाले पानी में इसको मैं डाल देता हूँ तो इसका TDS यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये TDS आता है 170। तो 170 जो कि एक अच्छा TDS है। इसके बाद हम चेक करते हैं वेदिका का, बिस्लरी वेदिका, तो इसका जो TDS आ रहा है ये आ रहा है 179। तो वेदिका वाले पानी से अगर मैं निकाल देता हूँ और इसको डाल देता हूँ हिमालयन मिनरल वाटर में, जो कि सबसे महंगा प्रीमियम मिनरल वाटर इंडिया में मिलता है, तो इसका TDS आप देख सकते हैं, इसका TDS आ रहा है 244। तो फाइनली मेरे पास आ जाता है टैप वाटर। अगर मैं इस TDS मीटर को यहाँ से हटा के डालता हूँ नॉर्मल टैप वाटर के अंदर, तो मेरे घर पे जो इस वक्त टैप वाटर में TDS आ रहा है, ये TDS है 341 का। तो 341 पे मेरा TDS मीटर स्टेबल हो गया है। तो 341 का TDS है मेरे टैप वाटर का। तो दोस्तों ये बहुत ही चौंका देने वाली बात है मेरे लिए भी और आपके लिए भी कि जो मार्केट में मिनरल वाटर मिल रहा है, जिसको आप बहुत भरोसे से पीते हैं, जिसको आप मिनरल वाटर एक्चुअली बोलते हैं, उस मिनरल वाटर का TDS लगभग ज़ीरो के बराबर भी हो सकता है। मैं ये नहीं कहता कि एग्जैक्टली ज़ीरो ही होगा, लेकिन मैं मानता हूँ कि इस पानी का TDS 1 या 2 के आसपास का होगा। वहीं पर ही दूसरी तरफ जो प्रीमियम रेंज में मिनरल वाटर मिल रहा है, जैसे कि हमने हिमालयन इस केस में देखा, उसका TDS 244 या 250 के आसपास का भी है। तो आप किस बॉटल पे यकीन करेंगे? आप हिमालयन का जो पानी है उस पर यकीन करेंगे जिसका वो TDS 244 है, या फिर आप उस पानी पे यकीन करेंगे जिसका जो TDS है वो बिल्कुल ज़ीरो के बराबर है?
तो मुझे लगता है कि हिमालयन ने जो अपना TDS रखा है ये कुछ सोच समझ के ही रखा होगा। तो आप खुद देख सकते हैं कि कितने TDS का पानी आपके लिए सही है और कितने TDS का पानी आपके लिए गलत है। कुछ मिनरल वाटर्स पे आप ये भी लिखा हुआ देखेंगे जिन पे लिखा होगा एडेड मिनरल्स। मुझे नहीं पता ये एडेड मिनरल्स नाम की क्या चीज़ होती है, बट मैंने जितना स्टडी किया है उसके हिसाब से ये जो एडेड मिनरल्स होते हैं ये आपकी बॉडी में कभी एब्जॉर्ब नहीं होते, ये आपकी बॉडी से यूरिन के through as it is pass हो जाते हैं। यानी कि ये एडेड मिनरल वाटर बॉटल पे लिखना ये सिर्फ एक मार्केटिंग गिमिक है अपने पानी को बेचने के लिए, इसके अलावा ये कुछ भी नहीं है। दोस्तों एक और बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ मैं आपको बता दूं कि एनजीटी ने पहले से ही गवर्नमेंट को लास्ट ईयर 2020 में इसकी खबर आई थी न्यूज़ में कि एनजीटी ने पहले ही गवर्नमेंट को ये डायरेक्ट किया हुआ है कि वो उस एरिया में आरओ को हमेशा के लिए बैन कर दें जिन एरियाज़ में, जिन शहरों में जो पानी का TDS है वो 500 या 500 से कम आता है। क्योंकि एनजीटी के अकॉर्डिंग जिन एरिया में TDS 500 या 500 से कम आता है उन एरिया में आरओ की बिल्कुल भी रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि उन एरियाज़ में आरओ कुछ नहीं करते, आरओ सिर्फ उस पानी को डीमिनरलाइज करने का काम करते हैं। आइए मैं दिखाता हूँ कंप्लीट न्यूज़ आपको। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैंने यहाँ पे खोली हुई है द हिंदू की वेबसाइट, और द हिंदू की वेबसाइट पे ये न्यूज़ एक्चुअली जुलाई 14 2020 में पब्लिश हुई थी, जिसका टाइटल था NGT ask government to ban RO purifier that demineralise water. तो इसमें अगर हम क्विकली जाकर इस हाईलाइटेड पॉइंट को देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी ने पहले से ही एम एमओईएफ यानी कि ministry of environment and forest को ये इशू किया हुआ है नोटिफिकेशन कि वो उस एरिया में आरओ को हमेशा के लिए बैन कर दे जहाँ पर टोटल डिजॉल्व सॉलिड यानी कि TDS जो आता है पानी का वो 500 मिलीग्राम से कम आता है, बिलो 500 मिलीग्राम पर लीटर। तो दूसरी न्यूज़ आई थी लाइवमिंट डॉट कॉम पे। तो अगर आप इस वेबसाइट को देखें तो यहाँ पर भी सेम ही चीज़ लिखी हुई है कि एनजीटी ने मई में डायरेक्ट किया है गवर्नमेंट को कि वो उन उन एरियाज़ में आरओ को बैन कर दे जहाँ पर जो TDS है वो 500 मिलीग्राम पर लीटर से कम आता है और पब्लिक को इस बारे में बताए। तो इसी आर्टिकल में ये भी लिखा हुआ है कि एनजीटी ने ये साफ बात कही है कि RO system will not be useful and will be resulting in removing important mineral as well as undue wastage of water उन एरियाज़ में जहाँ पर जो TDS लेवल है वो 500 मिलीग्राम से कम आता है। तो यानी कि ये बात बिल्कुल क्लियर है कि अगर आपके घर जो पानी आ रहा है वो 500 मिलीग्राम पर लीटर यानी कि 500 TDS से कम का है तो वहाँ पर आरओ सिस्टम्स की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है। आरओ सिस्टम्स उन एरिया में सिर्फ और सिर्फ पानी के अंदर से ज़रूरी मिनरल्स निकालने का काम करते हैं, इसके अलावा वो और कुछ भी नहीं करते। और एनजीटी ने ये भी क्लियर किया है कि जो आरओ कंपनीज़ हैं वो आरओ कंपनीज़ अपने आरओ के ऊपर हमेशा ये लेबलिंग करें कि जो आरओ की रिक्वायरमेंट है वो तभी रिक्वायरमेंट है if TDS is more than 500 mg per litre. तो यानी कि एनजीटी ने ये गवर्नमेंट को बोला है कि आरओ कंपनीज़ जो आरओ सेल कर रही हैं उनको ये लेबलिंग करनी बहुत ज़रूरी है कि वो आरओ की कस्टमर आरओ तभी खरीदें जब उनका TDS जो है वो 500 या 500 से ऊपर का हो। तो दोस्तों मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा सबूतों की आपको रिक्वायरमेंट है ये बात समझने के लिए कि Low TDS कितना हार्मफुल होता है आपके लिए, आपके शरीर के लिए, आपके बच्चों के लिए। और क्या कहती है N G T, B I S, W H O, सबका यही कहना है कि अगर आपके यहाँ जो पानी आ रहा है वो 300 TDS या किसी केस में 500 TDS तक भी है तो वो पानी आपके लिए बिल्कुल सेफ़ है, आपको RO की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो दोस्तों, पानी पीने में और सही पानी पीने में बहुत बड़ा फ़र्क है। एक तरफ आप अपने बच्चों को ग्लूकॉन डी देते हैं दूध की शक्ति बढ़ाने के लिए, उनको पाउडर उनको दूध में मिक्स करके देते हैं, और दूसरी तरफ आप उनको इतने लो TDS का पानी पिला रहे हैं जो कि उनकी हेल्थ के लिए रियल में बहुत ज़्यादा हानिकारक है, बहुत ज़्यादा ख़राब है। एक तरफ आप अपने प्रेग्नेंट वाइफ की बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, उनको अच्छे से अच्छा खिलाते पिलाते हैं जिससे कि उनकी हेल्थ अच्छी रहे, जो आपका बेबी होने वाला है वो उसकी हेल्थ बहुत अच्छी रहे, और एक तरफ आप उनको बिल्कुल लो TDS का पानी पिला रहे हैं जो कि उनके किसी भी काम का नहीं है और उनके और आपके बच्चे की हेल्थ के लिए बहुत ही ख़राब है। एक तरफ आप अपने हार्ट की हेल्थ के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हैं, आप वॉक पे भी जाते हैं, आप रनिंग के लिए भी जाते हैं, दूसरी तरफ आप जब थक जाते हैं, जब आपको पसीना आता है तो आप पीते हैं यही लो TDS का पानी। तो मुझे लगता है कि इस टॉपिक को यानी कि पानी को आपको बहुत सीरियसली लेना चाहिए। WHO ने जो फैक्ट्स आपके सामने रखे हैं, मैंने जो सारे फैक्ट्स क्लब करके आपके सामने रखे हैं, मुझे लगता है कि आपको इनके ऊपर ज़रूर सोचना चाहिए और इस टॉपिक को बहुत सीरियसली लेके अपने पानी को बदलना चाहिए। तो फाइनली पानी का स्वाद आपके किसी काम नहीं आएगा, वो पानी जिसके अंदर नेचुरल मिनरल्स होंगे वही आपके काम आएगा। तो मुझे लगता है कि पानी के स्वाद को छोड़ने और जो नेचुरल मिनरल वाटर है उस ही को अपनाने की कोशिश करें। आजकल RO कंपनीज पता नहीं कितने तरह के ब्रांड्स मार्केट में ले आई है, कितने तरह की टेक्नोलॉजीज़ वो क्लेम करती है कि हमारा RO 7 स्टेज फिल्टर है या फिर उसके अंदर 14 स्टेज फिल्ट्रेशन लगा हुआ है। तो एक तरह से ये सभी चीज़ें कस्टमर को बेवकूफ़ बनाने के लिए बनी हैं। RO कंपनीज हर तरह से एक कस्टमर को, एक नॉर्मल आदमी को बेवकूफ़ बनाने में लगी हुई है कि बस किसी तरह वो कस्टमर उनका RO परचेज़ कर ले। तो मैं आपको क्लियरली बता दूं कि एक पानी को फिल्टर करने के लिए सिर्फ 3 स्टेजेस की रिक्वायरमेंट होती है, ये 7 स्टेज 14 स्टेज की कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो 3 स्टेजेस जो होती हैं उसमें सबसे पहली स्टेज आती है सेडिमेंट फिल्टर, उसके बाद आता है कार्बन फिल्टर और लास्ट में आता है यूवी फिल्टर। सिर्फ यही 3 स्टेज पानी को साफ़ करने के लिए ज़रूरी होती हैं। इसके अलावा जितना भी आप सुनते हैं, जितना भी आप देखते हैं, वो सिर्फ एक मार्केटिंग गिमिक है, मार्केटिंग टेक्निक्स हैं आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए। एक नया तरीका जो कंपनीज़ ने आजकल ढूंढा है कस्टमर को बेवकूफ़ बनाने का, वो ये है कि कंपनी कहती है कि हमारे जो RO है इसके अंदर एल्कलाइन फ़िल्टर लगा हुआ है और एल्कलाइन फ़िल्टर से जो आपका पानी है उसका TDS काफ़ी अच्छे लेवल का आएगा, काफ़ी अच्छा TDS आएगा, प्लस जो PH है आपके पानी का वो भी बढ़ जाएगा। तो मैं आपको बता दूं, ये जो एल्कलाइन फ़िल्टर है ये खुद भी प्लास्टिक के फ़िल्टर ही होते हैं। ये कुछ नहीं करते कि जो नॉर्मल डीमिनरलाइज वाटर होता है उसके अंदर आर्टिफिशियल मिनरल्स ऐड कर देते हैं, जिससे पानी का जो TDS है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। यानी कि आपको एक वर्चुअली फीलिंग आती है कि जो पानी का TDS है वो अच्छे लेवल का TDS आ रहा है। बट एक्चुअली में ये जो आर्टिफिशियल मिनरल्स होते हैं जो एल्कलाइन फिल्टर ऐड करते हैं, ये आपकी बॉडी से एज इट इज़ यूरिन के थ्रू पास हो जाते हैं, इनका कोई भी फ़ायदा नहीं होता। तो एल्कलाइन फिल्टर्स वाले RO लेना एक बेवकूफ़ी होगी, प्लीज़ उसको परचेज़ आप ना करें।
अगली बात आती है कि कंपनी ने एक लेबल लगाना शुरू कर दिया है ई बॉइलिंग का, कि हमारा जो RO है, हमारी कंपनी का जो RO है, इसके अंदर ई बॉइलिंग टेक्निक है। ई बॉइलिंग टेक्निक नाम की कोई टेक्निक नहीं होती। ये जो ई बॉइलिंग टेक्निक कंपनी बोलती है ये कुछ नहीं होता, सिर्फ एक यूवी फिल्टर होता है जो लगभग आजकल सभी RO के अंदर लगा हुआ होता है। तो यूवी को इन कंपनी ने अपने RO को बेचने के लिए एक नया नाम दे दिया है, जिसको नाम दिया है इन्होंने ई बॉइलिंग का। नेक्स्ट आता है कि RO में टेस्ट एनहेंसर लगा हुआ है, इससे पानी का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा हो जाता है। तो जहाँ पर भी मैं कहूँ कि पानी का टेस्ट मीठा या अच्छा करने की बात आती है तो आप सीधा समझ जाइए कि जो पानी का TDS है वो 50 या 50 से कम है। तो अगर कोई कंपनी कहती है या कोई सेलिब्रिटी कहते हैं कि इससे पानी का जो स्वाद है वो मीठा भी हो जाता है, तो आप समझ लीजिए ये कुछ नहीं है, सिर्फ TDS को लो से लो रखने की टेक्निक है। एक और जो चीज़ कंपनी बोलती है कि उनके RO में लगी हुई है वो है TDS controller. TDS controller actually में कुछ नहीं होता, वो सिर्फ एक सिंपल सा वॉल्व होता है जो नॉर्मल टैप वाटर को आपके RO के पानी के साथ मिक्स करके आपके RO के टैंक में स्टोर कर देता है। तो होता क्या है कि जो लो TDS पानी आपका, अ, RO की मेम्ब्रेन से होता हुआ आता है और जो टैप वाटर आता है, इन दोनों का मिक्सचर जब बनता है तो वो एक ऐसा पानी बन जाता है जो कि एक कंट्रोल TDS का पानी है, यानी कि वो ना तो बहुत लो है, प्लस उसमें अगर टैप वाटर मिला दें तो उसका TDS ऑब्वियसली बढ़ ही जाता है। तो ये एक बहुत बेवकूफ़ी वाली बात है कि मतलब अगर RO के पानी में टैप वाटर को मिक्स करना ही है तो फिर RO परचेज करने की नीड ही क्या है। आप एक normal UF plus UV water filter खरीदिए और आपका काम उससे भी चल जाएगा। तो दोस्तों अब आप भी कहेंगे कि भाई साहब अब हम क्या करें, हम कौन सा वाटर प्यूरीफायर खरीदें जो हमारे पास ऑलरेडी RO लगा हुआ है, क्या हम उसको निकाल के बाहर फेंक दें? तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपसे कहूँगा, सिर्फ मैं ही नहीं गवर्नमेंट भी आपसे यही कह रही है कि अगर आपके घर जो पानी आ रहा है उसका TDS 500 या 500 से कम है तो आपको RO की रिक्वायरमेंट ही नहीं है, आपको कोई भी RO परचेज़ नहीं करना चाहिए। आप उस पानी को सिंपली बॉईल करके पी सकते हैं। बॉईल करके मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पानी के साथ हो सकता है कि कुछ बैक्टीरिया, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म आ गए हों जो जनरली पाइपलाइन से आ जाते हैं। तो अगर आप पानी को बॉईल करके पीते हैं तो वो पानी एकदम सेफ पानी बन जाता है। चाहे आपके घर में कोई पेशेंट हो, कोई हार्ट पेशेंट हो, उसके लिए भी वो पानी एकदम सेफ होगा। तो फिर भी अगर आपको पानी बॉईल करना बहुत बड़ा पेन लगता है, आपकी फैमिली बड़ी है, आपको लगता है कि बार-बार पानी बॉईल कौन करेगा, बार-बार उसको बॉईल करो, ठंडा करो, अचानक से पानी पीना पड़ जाए, अचानक से मेहमान आ जाए तो आप क्या करें? तो मैं कहूँगा कि आप उस केस में सिर्फ एक सिंपल UF प्लस UV जो वाटर फिल्टर आता है आप वो परचेज़ कर लें। UF जो फिल्टर होता है वो सिर्फ एक पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन माइक्रोन का एक फ़िल्टर होता है जो कुछ नहीं करता, वो सिंपली जो पानी में जो सेडिमेंट्स आते हैं यानी कि मिट्टी वगैरह आती है, गंदगी आती है, सिर्फ उसको साफ़ करता है, पानी का TDS डाउन नहीं करता। थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है लेकिन वो पानी के TDS को बहुत ज़्यादा कम नहीं करता। और UV जो फिल्टर होता है यहाँ पर उसका काम होता है सिर्फ और सिर्फ जो पानी में माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जो बैक्टीरिया है, उनको मारने का। तो UF प्लस UV वाटर फिल्टर आप ले लें, काफ़ी कम कॉस्ट का ही फ़िल्टर आता है और ये आपके लिए इनफ है, आपकी फैमिली के लिए काफ़ी है अगर आपके घर जो पानी आ रहा है उसका TDS 500 से कम है तो। और अगर आपके घर जो पानी आ रहा है उसका TDS 500 से भी ज़्यादा है तो यहाँ पर आपको RO की रिक्वायरमेंट हो सकती है, लेकिन वही RO लें, वही कंपनी का RO परचेज़ करें जिसका TDS 100 से नीचे कभी भी ना जाए, क्योंकि 100 से नीचे का TDS जो होता है वो एक डीमिनरलाइज वाटर होता है, वो सिर्फ और सिर्फ आपकी हेल्थ, आपके बच्चों की हेल्थ को बिल्कुल ख़राब करेगा और कुछ नहीं करेगा। और अगर आपके घर RO पहले से ही लगा हुआ है तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, उस RO को फेंकने की या डिस्कार्ड करने की आपको नीड नहीं है। आप उस RO में एक छोटा सा फिक्स करवा सकते हैं जिससे आपका RO जो है वो प्रॉपर सही TDS का पानी आपको देने लगेगा और आपका एग्जिस्टिंग RO ही आपके लिए बिल्कुल सही काम करेगा। तो आप क्या कर सकते हैं कि मार्केट से किसी भी RO टेक्नीशियन को बुलवा के उस RO में एक TDS कंट्रोलर लगवा सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि TDS कंट्रोलर कुछ नहीं करता, वो सिंपली एक वॉल्व होता है जो RO मेम्ब्रेन को बाईपास कर देता है और जो आपका RO का पानी होता है उसके साथ जो नॉर्मल टैप वाटर होता है, जो नॉर्मल यूएफ फिल्टर से होकर गुजरता है, उस पानी को आपके RO के पानी में मिक्स कर देता है, जिससे कि जो आपको पानी मिलता है वो सही TDS का होता है और उस TDS को आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि 200 से 500 के बीच रख सकते हैं। और ये TDS कंट्रोल लगवाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा, आप आराम से 200, 300 या 400 रुपये में ये TDS कंट्रोलर अपने RO में लगवा सकते हैं। तो अगर मैं फाइनल थॉट्स, फाइनल कंक्लूजन की बात करूं तो दोस्तों मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को बहुत सीरियसली लें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ भी शेयर करें और उनको अवेयर करें कि जो पानी का TDS है वो 150 से नीचे या 200 से नीचे बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, किसी भी केस में नहीं होना चाहिए। एक डीमिनरलाइज वाटर पी के सिर्फ आपकी और आपके बच्चों की हेल्थ ख़राब होगी, इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं होगा। दोस्तों मैं RO टेक्नोलॉजी के खिलाफ बिल्कुल भी नहीं हूँ। RO एक बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो समुद्र के पानी को भी पीने लायक बना देती है। लेकिन RO टेक्नोलॉजी का यूज़ सिर्फ उनके लिए है जिनके यहाँ पानी का जो TDS है वो बहुत हाई लेवल का TDS आता है। जिनके यहाँ 500 से नीचे का TDS आता है उनको RO की रिक्वायरमेंट नहीं है। और आखिरी बात, ये जो फ्रेश वाटर आपको मिलता है यानी कि जो टैप वाटर है, अगर उसका TDS 500 से कम है तो मैं बोलूँगा कि ये पानी एक बहुत ही कीमती पानी है, बहुत ही वैल्यूएबल पानी है। आप इसकी कीमत समझें और इस पानी को जितना हो सके वेस्ट होने से बचाएं और लोगों को अवेयर करें कि इस पानी को बिल्कुल भी वेस्ट ना करें, क्योंकि जो नेचुरल मिनरल्स आपको इस पानी से मिलते हैं वो किसी भी अल्कलाइन फ़िल्टर से, किसी भी RO से, किसी भी ऐसी टेक्नोलॉजी से आर्टिफिशियली आपको नहीं मिल सकते जो कि आपको नेचुरली इस पानी से मिलते हैं। तो इस पानी को जितना हो सके उतना सेव करने की कोशिश करें। तो दोस्तों फाइनली आपका फ़र्ज़ क्या बनता है? आपका फ़र्ज़ ये बनता है कि अगर आपको ये वीडियो, इसके अंदर के फैक्ट्स आपको समझ में आए, आपको अच्छे लगे, तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें अपनी फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ। इस वीडियो को उस परिवार तक पहुंचाएं जहां पर प्रेग्नेंट लेडीज़, छोटे बच्चे, हार्ट पेशेंट्स रहते हैं। उनको अवेयर करें इस वीडियो को दिखा के कि वो लो TDS का पानी पीना तुरंत बंद कर दें, 100 TDS से नीचे का पानी पीना बिल्कुल बंद कर दें, क्योंकि उस पानी से होने वाली जो परेशानियाँ हैं वो उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा परेशानी ले आएगी, हेल्थ को बहुत ज़्यादा ख़राब करेगी। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा लो TDS के पानी के बारे में अवेयर करें।
और दोस्तों कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर मुझे बताइएगा क्या आपके थॉट्स हैं इस वीडियो को लेके, क्या कोई ऐसी चीज़ है जो मैं यहाँ पे मिस कर गया हूँ इस वीडियो के अंदर। वैसे तो मैंने कोशिश करी है हर चीज़ कवर करने की, हर तरह से आपको समझाने की कि लो TDS पानी के बहुत ज़्यादा नुकसान होते हैं, फिर भी आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं अपने सजेशंस। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इस तरह की वीडियो मैं लगातार बनाता रहता हूँ। आगे आने वाले टाइम में मेरे पास बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ हैं जो ऐसे ही कुछ टॉपिक्स पर मैं बनाने वाला हूँ जो आपको रियल में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। Thank you for watching this video. Stay healthy, stay fit.